नमस्कार दोस्तों, मैं ममता आप सबका स्वागत करती हूँ अपने YouTube channel urban city Desi Hum पर। आज हम बनाएंगे हलवाई जैसा गजरेला। सर्दियों का मौसम आ चुका है दोस्तों और गजरेला ना बने यह ये तो पॉसिबल ही नहीं है। तो चलिए देखते हैं कैसे बनता है। यहाँ पे मैंने दो किलो गाजर ले ली है। हमने उस गाजर को छील लिया है बिल्कुल अच्छे से। अब हम इसको कद्दूकस करेंगे। यहाँ पे हम पतले वाले कद्दूकस से कद्दूकस करेंगे। यहाँ दो कद्दूकस हैं, यहाँ एक साइड पतला है, दूसरी साइड देखिए मोटा कद्दूकस है। तो हम इसको इस पतले वाले कद्दूकस से ही कद्दूकस करेंगे। सारी गाजर को हम अच्छे से कद्दूकस कर लेंगे बारीक वाले से। यहाँ हमारी सारी गाजर कद्दूकस हो चुकी है। हम एक कुकर लेंगे और उसमें हम अपनी सारी कद्दूकस की हुई गाजर को डाल देंगे और हम फिर इसको तीन विसल दिलाएंगे। एक विसल हम इसको तेज पर दिलाएंगे और दो विसल इसको हम लो आंच पर दिलाएंगे। यहाँ हमारी तीन विसल आ चुकी हैं। अब हम इसकी स्टीम को निकाल देंगे। स्टीम को निकालने के बाद हम इस कुकर को खोल लेंगे। यहाँ हमने कुकर को खोल लिया है और देखिए हमारी गाजर स्टीम हो चुकी है। मतलब जो हमने इसको पकाना था वो ये अच्छे से पक चुकी है। अब हमारा काम है इसका पानी को उड़ाना। हम इसके पानी को ख़त्म करेंगे, लेकिन उसके लिए हम एक कढ़ाई लेंगे। हमने यहाँ लोहे की कढ़ाई ले ली है। यहाँ पे कोशिश कीजिएगा कि आप लोहे या स्टील की कढ़ाई को यूज़ करें। एल्यूमिनियम की कढ़ाई को आप टोटली अवॉइड करने की कोशिश कीजिएगा। यहाँ पे हमने एक बड़ा टेबल स्पून देसी घी का डाल लिया है। देसी घी में बना हुआ gajar ka halwa बहुत ही अलग टेस्ट देता है, बहुत अच्छा टेस्ट देता है। तो हमने यहाँ पे एक बड़ा टेबल स्पून ले लिया है, देसी घी का हमने डाला है। अब हमने इसमें अपनी पूरी गाजर डाल ली है और हम अब इसको हिलाते हुए इसका पूरा पानी सुखाएंगे। हमने फ्लेम तेज़ पे ही रखी हुई है, हाई है फ्लेम यहाँ पे। तो इसका पानी हम ऐसे ही हिलाते हुए उड़ाएंगे। सारा पानी हमें उड़ाना है इसका। पानी सूख जाने के बाद हम इसमें 500 ग्राम रॉ शुगर ऐड करेंगे। यहाँ आप शुगर भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मैं हमेशा अपने हर वीडियो में यही कहती हूँ कि मैं अपने घर में रॉ शुगर का यूज़ करती हूँ, जो कि हेल्थ के लिए काफ़ी अच्छा होता है। और आप भी रॉ शुगर को ही यूज़ करना स्टार्ट करें तो बहुत अच्छा अच्छे बेनिफिट्स होते हैं इसके। तो यहाँ पे हमने 500 ग्राम रॉ शुगर यूज़ की है। इस जितना हमारा खोआ होता है उतनी ही हम रॉ शुगर यूज़ करते हैं। अभी इसने पानी छोड़ दिया है, ये हम पानी भी इसका सुखाएंगे, लेकिन उसके साथ साथ हम इसमें अपना खोआ भी डालना स्टार्ट कर देंगे। इसमें हम थोड़ा थोड़ा खोआ करके तीन या चार लॉट्स में डालेंगे। यहाँ पे हम थोड़ा इसके लम्स को तोड़ते हुए, जो थोड़ा हार्ड हो जाता है खोआ, तो उसको थोड़ा मैश करते हुए डालेंगे। और उसके बाद इसको हम थोड़ा मेल्ट करेंगे। पहले जितना थोड़ा थोड़ा खोआ डालेंगे उसको मेल्ट करेंगे, फिर हम और खोआ डालेंगे। इस प्रोसेसिंग से हम चलेंगे। इसको हम थोड़ा मेल्ट करेंगे जब तक इसके जो गुठलियाँ हैं वो सारी ख़त्म नहीं हो जाती तब तक हम और खोआ नहीं डालेंगे इसमें। जैसे ही इसकी गुठलियाँ ख़त्म हो जाएंगी तो हम दोबारा से हम अपना दूसरा लॉट खोए का डालेंगे। ऐसे करके हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे। आप दो या तीन बार में डाल सकते हैं खोए। यहाँ पे हमने सारा खोआ डाल दिया था और उसके बाद हमने इसको भूना है। खोआ डालने के बाद भी इसको अच्छे से भूनना होता है। इसको हमने ड्राई होने तक भूनना है। मतलब जब हम चम्मच इसके सेंटर में से निकालें तो वो पानी इर्द गिर्द नज़र नहीं आना चाहिए, तो तब तक हम इसको सेकेंगे। सेका हुआ गजरेला बहुत ही स्वादिष्ट बनता है, बहुत ही टेस्टी बनता है। इसको हम अच्छे से सेकेंगे। यहाँ पे मेरे को 10 से 15 मिनट हो चुके हैं सेकते हुए खोआ डालने के बाद। तो इसी तरह से इसी प्रोसेस से हम इसको अच्छे से सेक लेंगे। यहाँ मुझे 20 से 25 मिनट हो चुके हैं इसको सेकते हुए, तो ये अच्छे से सिक चुका है। अब मैं फ्लेम बंद कर दूँगी। यहाँ पे मैंने एक बर्तन में इसको निकाल लिया है और ड्राई फ्रूट्स के साथ इसको गार्निश कर दिया है। इसको इसमें आप पिस्ता, बादाम, अखरोट, काजू, किशमिश कुछ भी डाल सकते हैं, जो आपको पसंद हो आप वो ड्राई फ्रूट डालिए और इसका मज़ा लीजिए। ये बहुत स्वादिष्ट होता है, बहुत ही अच्छा होता है खाने में। और सर्दियाँ हों और ये ना बने ये तो पॉसिबल ही नहीं होता। तो अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय।